नमस्कार, चुनाव से जुड़ा Capital TV का खास शो स्टेट ऑफ वार देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। राजस्थान विधानसभा चुनाव के लिए मच रहा चुनावी शोर कल शाम को थम जाएगा। इससे पहले दोनों ही बड़ी राजनीतिक पार्टियों की तरफ से जी तोड़ कोशिश की जा रही है। एक तरफ जहां Rahul Gandhi केंद्र सरकार पर निशाना साध रहे हैं और जनता से लुभावने वादे कर रहे हैं, वहीं बीजेपी की तरफ से पीएम मोदी, अमित शाह और सीएम योगी Congress के काले कारनामे सबके सामने लाने में लगे हुए हैं। कई मुद्दों पर Congress को घेरने की कोशिश की गई। अब तो पीएम मोदी ने साफ कर दिया है कि मैं भविष्यवाणी करता हूं कि राजस्थान में अशोक गहलोत की सरकार कभी नहीं बनेगी। आज इस शो में इसी पर चर्चा करेंगे। चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar और executive editor Rajiv ji. Sir, आप दोनों का स्वागत है।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
सर, आज तो पीएम मोदी ने खुले मंच से भविष्यवाणी भी कर दी है कि गहलोत सरकार नहीं आ रही है दोबारा।
देखिए, प्रधानमंत्री मोदी ने एक ही बयान में कई लोगों को नाराज भी कर दिया, कई लोग खुश भी हो रहे होंगे। तो भारतीय जनता पार्टी के लोग मोदी साहब के बयान पे खुशी मनाएं, ये तो समझ में आता है, लेकिन प्रधानमंत्री के इस बयान से कई सारे Congress के नेता भी बड़े खुश हो रहे होंगे कि चलो भाई, प्रधानमंत्री ने बिल्कुल सही बात कह दी कि अब राजस्थान में सिर्फ अभी नहीं, भविष्य में भी गहलोत की सरकार नहीं बनेगी। तो ये दो बातें उन्होंने कह दी। पहली चीज ये कि बीजेपी सरकार बना रही है, Congress पार्टी हार रही है। ये सिंपल मायना है कि भाई हम जीत रहे हैं, यहां पे अब कोई Congress पार्टी की सरकार नहीं बनेगी। लेकिन Congress की सरकार नहीं बनेगी तो वो तो ठीक है, लेकिन जब आप ये कहते हैं कि कभी भी गहलोत की सरकार नहीं बनेगी तो इसका मतलब है कि पायलट गैंग और बाकी और भी कुछ एक दो दिन के अंदर मुख्यमंत्री के दावेदार पैदा हो गए Congress पार्टी के अंदर। ये सारे लोग ये कह रहे होंगे कि प्रधानमंत्री ने बिल्कुल सही कहा कि गहलोत का यह आखिरी इनिंग है, गहलोत चुनाव हारेंगे और Congress पार्टी के की राजनीति में हाशिए पे जाएंगे। राजस्थान में Congress पार्टी की सरकार अब भविष्य में भी बनी तो गहलोत साहब उसके चीफ मिनिस्टर नहीं होंगे। इसलिए राजनीति में कहा जाता है कि तलवारबाजी ऐसी करो कि कई सारे लोग एक ही वार में जो है वो घायल हो जाए। तो कांग्रेसियों को ये बहुत ही महंगा पड़ रहा है ये बयान कि गहलोत साहब की छुट्टी हो गई। तो ये कई सारे मायने जो हैं प्रधानमंत्री के बयान से निकल रहे हैं।
आज सीएम योगी भी पहुंचे थे और जमकर हुंकार भरी है राजस्थान में।
देखिए, सीएम योगी को वहां पर स्टार कैंपेनर के तौर पर माना जा रहा है और जो मुद्दे उन्होंने उठाए हैं उस मुद्दे की चर्चा पूरे राजस्थान में है। यहां तक कि जो ये सचिन पायलट हैं उनका क्षेत्र भी कंफ्यूज्ड हो गया है। एक रिपोर्ट्स आई थी और कई ऐसे रिपोर्ट आ रहे थे, लेकिन एक रिपोर्ट वहां की स्थितियों के बारे में है कि गुज्जर और मीना को इकट्ठा करने में पिछली बार जो सचिन पायलट कामयाब रहे थे, इस बार क्या रह पाएंगे?
जी।
अब साफ तौर पर गुज्जर जो है वो भी सचिन पायलट के साथ नजर नहीं आ रहा है। यह स्थिति हो गई है कि दौसा में अब जो समस्या हुई है सचिन पायलट के साथ, बाहरी बनाम राजस्थान के उस क्षेत्र के लोग, ये दौसा में इनको कहा जा रहा है कि ये तो पायलट परिवार बाहर से आकर यहां दौसा पर कब्जा कर चुका है, इसलिए अब इनको यहां से बाहर भगाओ। जितने भी गुज्जर आंदोलन के जो फैसला थे वो लोग भी भारतीय जनता पार्टी की टिकट से चुनाव लड़ रहे हैं।
जी।
और एक और बात चल रही है लगातार, और वो बात चल रही है कि क्या सचिन पायलट को गुज्जरों का भी समर्थन मिलेगा, क्योंकि वहां पर कंफ्यूजन इस बात के लिए है कि Congress ने तो धोखा दे दिया।
हम्म।
यह पूरी रिपोर्ट इसी पर आधारित थी कि वहां के लोग कह रहे हैं Congress ने तो धोखा दे दिया, आला कमान जो इन लोगों को कहते हैं और जिन लोगों ने वादा किया था कि ढाई साल गहलोत ढाई साल पायलट, वो भी नहीं हो पाया।
हम्म।
यहां तो प्रदेश अध्यक्ष भी पायलट को बाद में नहीं बनाया गया।
हम्म।
तो ये कंफ्यूजन की स्थिति वहां पर इनके बेस वोट में है। तो ये संभावना दिखाई पड़ रही है कि टोंक से सचिन पायलट की क्या स्थिति होगी। वहां बिधूड़ी साहब पहुंचे हैं और उन्होंने कह दिया कि ये लोग किस तरीके की राजनीति करते हैं, तुष्टिकरण की राजनीति। अब मुस्लिमों को खुश करने के लिए ये हिंदुओं के खिलाफ भी नहीं जा सकते, तो इसलिए मुसलमान वहां इसलिए परेशान है क्योंकि वो मांग कर रहे हैं कि सचिन पायलट ने एक बार भी क्यों नहीं कहा जब राजस्थान के दो मुसलमानों की हत्या कर दी गई काउ विजिलेंस जो लोग थे गौरक्षक उनके द्वारा, तो सचिन पायलट ने कुछ क्यों नहीं बोला?
हम्म। हम्म।
क्योंकि सचिन पायलट को लग रहा है कि अगर मुसलमानों की बात करते हैं हिंदू नाराज हो जाएंगे। तो पूरे राजस्थान में जो महत्वपूर्ण मुद्दा चला है कि ये राजस्थान में इतने कम मुसलमान होने के बावजूद सात आठ परसेंट मुस्लिम है, फिर भी Congress की सरकार रही तो इसने मुस्लिम तुष्टिकरण की नीति अपनाई।
हम्म। जी।
गहलोत मुसलमानों के पक्ष में खड़े नजर आए और कुछ जो ग्राउंड लेवल के नेता हैं वो कंफ्यूज नजर आए।
हम्म।
तो इसीलिए इस कंफ्यूजन में मुस्लिम भी पूरी तरीके से सपोर्ट नहीं कर रही है Congress को, ये लोग सपोर्ट करने से हिचकिचा रहे हैं। जहां कुछ इंडिपेंडेंट उम्मीदवार हैं, जहां ये बीएपी, बीटीपी और लोकल कुछ पार्टियां हैं, वहां पर उनके साथ भी जुड़ रहे हैं, कुछ मुस्लिम बागी कैंडिडेट है उसके साथ भी जुड़ रहे हैं।
हम्म।
तो राजस्थान में Congress पूरी तरीके से आउट होती दिखाई पड़ रही है और इसीलिए जो रिपोर्ट सामने आया तो उसके बाद पीएम मोदी ने कहा ये भविष्य में अब Congress यहां नहीं आने वाली है अभी।
जी।
और गहलोत की बात तो जैसा कि डॉक्टर साहब ने कहा कि अब तो उनकी राजनीतिक पारी का अंत है, तो ये पायलट नजरें गड़ाए रहे, गहलोत रिटायर हो जाएं, फिर भी Congress वहां कंफ्यूज ही रहेगी।
हम्म। जी डॉक्टर साहब, हमेशा एक ही राग अलापते हैं Rahul Gandhi और बोलते हैं कि जो भारत की संपत्ति है, देश की संपत्ति है, वो चुनिंदा लोगों के हाथ में जा रही है।
देखिए, वो चुनिंदा लोग कौन हैं? 2014 से अचानक से आसमान से तो गिर के आए नहीं। ये जो Rahul Gandhi ये वामपंथ का जो चरस पी रहे हैं, वामपंथ की जो अफीम खा रहे हैं, वो ये बताए कि देश का 2014 से शुरू हुआ, इनके परनाना, इनकी दादी, इनके पिताजी जब प्रधानमंत्री थे तब इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ क्यों नहीं किया गया? तब क्यों ये Congress के दलाल किस्म के विदेश वित्त मंत्री बजट पेश करने से पहले मुंबई में कुछ घरानों को पहुंचा दिया करते थे? अभी इनकी अकलाई है। Rahul Gandhi एक कंफ्यूज्ड व्यक्ति हैं। विचारधारा के नाम पे उनको एबीसीडी भी मालूम नहीं है कि वो क्या बोल रहे हैं। ये उस राह पे चल रहे हैं कि अगर Congress पार्टी इसकी राह पे चल पड़े तो जिस राज्य में इसकी सरकार होगी वहां कोई बिजनेसमैन, वहां पे कोई इन्वेस्टमेंट नहीं आएगा। आप जेएनयू के कुछ चंद वामपंथियों और ऐसे वामपंथ, ऐसी विचारधारा जिसको इतिहास के डस्टबिन में फेंक दिया गया है, वहां से तुम ये भाड़े की, भाड़े के कुछ चंद लाइनें, मार्क्स की कुछ बातें, लेनिन की कुछ बातें, माओ की कुछ बातें, तुम Congress पार्टी हो या कम्युनिस्ट पार्टी बन गए हो, ये क्लियर कट बता दो। यहां अमीर गरीब, अडानी अंबानी, ये नौसिखिए की तरह जो बात ये कर रहे हैं ये लोग, तो फिर सबसे पहले इनको गाली देना चाहिए Rahul Gandhi को, तो मनमोहन सिंह को। जब आप 1991 में Congress पार्टी की सरकार थी, जब आपने इकोनॉमी को लिबरलाइज कर दिया, तो फिर ये बकवास करने की आप ये कर क्या रहे हैं?
एक तरफ लिबरलिज्म भी और दूसरी तरफ आप इस तरह की बातें करें, पूंजी को गाली दें, कैपिटलिज्म को गाली दें, तो ये देखिए बेसिकली ये राजनीतिक तौर पे जो है हम अनपढ़ कहेंगे। वैचारिक दृष्टि से कोई व्यक्ति अनपढ़ होता है वही इस तरह की बातें करता है। जॉब्स कौन देगा? सरकार देगी? आप पूरी दुनिया कहां से कहां निकल रही है, आप उस तरह के इकोनॉमी में फंसे हुए हो जो सिक्सटीज में हुआ करता था, जिसकी वजह से इस देश को सोना गिरवी रखना पड़ा। उस तरह की इकोनॉमी के बारे में बात को पता नहीं, सब समझता भी है या नहीं समझता है कि ये पॉलिटिकल साइंस के प्रोफेसर से बातचीत भी करता है या हिंदी वाले कुछ घटिया प्रोफेसर लोगों को तुकबंदी वालों के साथ कि ये डायलॉग ठीक है कि देश जो है वो अमीरों और गरीबों में बटा हुआ है, सब कुछ जो है अमीरों के पास चला जा रहा है। अरे कोई नई बात करो, ऐसी बात करो कि जिससे हिंदुस्तान के युवाओं को कुछ ढाढ़स मिले, उनको उन, अपना एक हिंदुस्तान में उज्जवल भविष्य दिखाई दे। तुम बिल्कुल डार्क किस्म के जो कहते हैं कि भविष्य को पेंट करते रहते हो, ये शोभा देती है? ये सारी चीजें आप अभी कुछ फेज चलेगा, राजनीति में कुछ फेजेज होते हैं कि भाई ये फ्री वो फ्री ये ये कर देंगे, महिलाओं को ये फ्री वो फ्री, सब कुछ ये कुछ दिन चलेगा और इसमें एक दो चुनाव जीत भी जाओगे, लेकिन देश इसमें हार जाएगा।
Congress इतनी कंफ्यूज्ड और हताश क्यों है?
क्योंकि हर जगह हार रही है। Congress को अपनी विचारधारा से परेशानी हो चुकी है। Congress के पास विचारधारा ही नहीं है। जैसा कि ये बार बार कह रहे हैं, अडानी अंबानी की चर्चा कर रहे हैं। ये अडानी के साथ बैठकर जब अशोक गहलोत फोटो सेशन करवा रहे थे और Rahul Gandhi लिख रहे थे कि कोई राज्य का मुख्यमंत्री है वो वहां अपने यहां इन्वेस्टर्स मीट तो बुलाएगा ही, और वहां पर इन्वेस्टमेंट करने के लिए अडानी भी पहुंचे। पच्चीस हजार करोड़ का इन्वेस्टमेंट प्लान है राजस्थान में। अभी इन्वेस्टर्स मीट कर रही है ममता बनर्जी, वहां अंबानी पहुंचे और अंबानी ने क्या घोषणा की, आपने हमें बुलाया है, हमने अब तक पैंतालीस हजार करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट किया पश्चिम बंगाल में और अगले तीन सालों में अभी और बीस हजार करोड़ का इन्वेस्टमेंट करेंगे। ममता बनर्जी बगल में बैठकर मुस्कुरा रही है। ये Rahul Gandhi उनसे बात करेंगे। ये अडानी अंबानी की चर्चा शुरू इसलिए किए हैं क्योंकि ये दोनों गुजरात के बिजनेसमैन हैं। शरद पवार ने इनको डांट लगाई थी इसी बात के लिए, जब अडानी अडानी कर रहे थे, शरद पवार से अडानी की मुलाकात हुई, गौतम अडानी की, और उन्होंने ये बात कही थी कि हम लोग भी पहले ऐसी राजनीति करते थे, उस समय टाटा बिड़ला डालमिया की बात करते थे, लेकिन ये घिसे पीटे तरीके से किसी एक को टारगेट नहीं करते थे। ये चुनावी मुद्दा हो सकता है, चुनावी अट्रैक्टिव मुद्दा हो सकता है, कभी-कभी चर्चा कर लिए, लेकिन आप तो ऐसे पड़े हो जैसे कि सारा इकोनॉमी का सोर्स वही से है। अब ये दिग्भ्रमित पार्टियां, दिग्भ्रमित लोग और दूसरे को कैसे बेवकूफ बनाते हैं। देखिए पूरे राजस्थान में Rahul Gandhi, प्रियंका वाड्रा, ये लोग कर रहे हैं पेट्रोल के दाम को लेकर, जीएसटी तो केंद्र सरकार लेती है। अब किसको बेवकूफ बना रहे हो कि अभी तक जो पेट्रोल डीजल है उसमें जीएसटी नहीं बल्कि वैट लागू है।
हम्म।
केंद्र सरकार बार बार कह रही है कि जीएसटी के दायरे में इसको ले आओ, राज्य सरकारें मानती नहीं है। ये सबसे ज्यादा वैट तुम्हारे यहां इकतीस परसेंट वैट लेते हो, डेढ़ रुपया पर लीटर पेट्रोल पर एक्स्ट्रा चार्जेस लेते हो, और बार बार कुछ ले कुछ दिनों एक महीना पहले ही पेट्रोल पंप मालिकों ने हड़ताल कर दिया था, लेकिन फिर भी ये लोग बेवकूफ बना रहे हैं। जीएसटी केंद्र सरकार लेती है इसलिए यहां पेट्रोल के दाम बढ़े हुए हैं, हम आएंगे तो कम कर देंगे फिर से डीजल पेट्रोल गैस, यही बातें करेंगे।
हम्म।
ये फर्जी लोग हैं और फर्जी दावे करते हैं, इसलिए इनको विचार से मतलब नहीं है और देश से मतलब नहीं है, इनको मतलब है तो केवल कुर्सी से। जब कुर्सी पर रहेंगे, शांत रहेंगे, उससे हटेंगे तो बौखलाहट में उलूल जुलूल बातें करते रहेंगे।
जी सर, आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद तमाम जानकारी।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो कल राजस्थान में चुनावी शोर थम जाएगा क्योंकि 25 नवंबर को मतदान होना है। हालांकि अब तक तो भाजपा की लहर दिखाई पड़ रही है, Congress के नेता हताश दिखाई पड़ रहे हैं, लेकिन अंतिम परिणाम के लिए इंतजार करना पड़ेगा। आज के हमारे शो में फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
हमारे व्रत, हमारी परीक्षा, लक्ष्य तक पहुंचने की हमारी संयमित प्रतीक्षा। हमारे छठ से और हमारे हठ से पूरी दुनिया वाकिफ है। हमें विकल्प पर नहीं, अपने दृढ़ संकल्प पर अटूट विश्वास है, क्योंकि हार हम मानेंगे नहीं और विपरीत परिस्थितियों पर प्रहार हम छोड़ेंगे नहीं, जब तक हमारी जीत सुनिश्चित नहीं हो जाती, क्योंकि हम बिहार से हैं। Capital TV पर मैं अमित प्रकाश लेकर आ रहा हूं बिहार पर एक ब्रांड न्यू स्पेशल शो, हम बिहार से हैं।